हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है नियत। मोहिनी जी की अभी अभी नींद लगी ही थी कि बहू अलका उनके कमरे में आ गई और उन्हें झकझोरते हुए बोली, लो अम्मा जी बात कर लो। मोहिनी जी ने आंखें खोलकर देखा तो अलका हाथ में फ़ोन लिए खड़ी हुई थी। उसे इस तरह देखकर मोहिनी जी ने पूछा, किसका फ़ोन है बहू? और किसका होगा, आपकी लाडली बेटी का है। जब देखो बस फ़ोन खुड़का देती है। ये भी नहीं देखती कि सामने वाला आदमी कोई ज़रूरी काम कर रहा होगा या कोई आराम कर रहा होगा। बिल्कुल भी नहीं सोचती कि किसी के आराम में ही खलल पड़ रहा होगा। मोहिनी जी के छोटे से सवाल पर अलका ने पूरा लेक्चर दे दिया, बहू मेरी बेटी है, उसका दिल भी तो मेरे लिए दुखता ही होगा ना। अब मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती है तो रोज़ फ़ोन लगा देती है, नहीं तो पहले कहाँ रोज़ फ़ोन करती थी। हाँ, हम तो आपको बड़ा दुख में रखते हैं तो उसका दिल आपके लिए दुखता है, चिड़चिड़ाती हुई अलका ने कहा और आखिर फ़ोन उन्हें पकड़ाकर वहीं पास में खड़ी हो गई। आखिर यह भी तो सुनना ज़रूरी था कि मोहिनी जी अपनी बेटी से क्या बात करती हैं। मोहिनी जी ने अपने कांपते हाथों से फ़ोन को अपने कानों पर लगाया और बोली, हाँ बिटिया, कैसी है तू? मैं ठीक हूँ अम्मा, तुम कैसी हो? बस बिटिया, अपनी ज़िंदगी के दिन गिन रही हूँ। अब तो शरीर भी साथ नहीं देता, बस भगवान उठा लें अब तो। अरे ना अम्मा, अभी तो बहुत लंबी उम्र है तुम्हारी, अभी तो पोते पोती नाती नातिनों की शादी देखना बाकी है। अब तो ना लगे है बिटिया कि तब तक ज़िंदगी जी पाऊंगी। बस तुम लोगों को भगवान सारी खुशी दे और हमेशा अपना आशीर्वाद बनाए रखें। कहते कहते अम्मा को खांसी चलने लग गई। अलका ने अम्मा के हाथ से फ़ोन लेकर काट दिया और अम्मा को पानी का गिलास पकड़ाकर वापस रसोई में चली गई। अम्मा ने जैसे तैसे अपने कांपते हाथों से दो घूंट पानी पिया और गिलास रखने ही लगी थी कि हाथ से छूटकर गिलास गिर गया। अचानक गिलास गिरने की आवाज़ सुनकर अलका दौड़ी दौड़ी कमरे में आई। गिलास को ज़मीन पर गिरा देखकर मोहिनी जी पर चिल्लाने लगी, ये क्या है अम्मा जी, आपसे गिलास भी रखते नहीं बनता, गिरा दिया ना पानी और कर दिया ना फर्श गीला। अब मेरा काम फैला दिया, अब मैं घर का काम संभालूं या आपको संभालूं या आपके बिगड़े काम संभालूं। बहू हाथ कांप रहे हैं इसलिए गिलास गिर गया। हाँ हाँ, सब समझती हूँ मैं। फ़ोन पकड़कर बेटी से तो बात कर लेते हो आप, तब तो आपके हाथ बिल्कुल भी नहीं कांपते, पर जहाँ मेरा काम फैलाना हो वहाँ आपके हाथ कांपने लग जाते हैं। अरे घर में कौन सी नौकरानी लगी है? मुझे ही साफ करना है तो कम से कम बहू की सुविधा भी देख लिया करो, बहू में भी जीव होता है। बड़बड़ाती हुई अलका बाहर गई और एक कपड़ा लेकर कमरे में आई और फर्श पर पोछा लगाने लगी। पोछा लगाकर खड़ी हुई और मोहिनी जी की तरफ देखकर बोली, अब सो जाइए आप। बिना मोहिनी जी की प्रतिक्रिया जाने ही अलका दरवाज़ा जोर से पटकती हुई बाहर निकल गई। मोहिनी जी एकटक अपनी बहू को देखती रह गईं, पर वो ज़्यादा कुछ कह नहीं सकती थीं। आखिर रहना तो उन्हें उसी के साथ था। बेटा तो सुबह का गया, शाम को ही घर में आता था। दिन भर तो अलका ही होती थी उनके पास, इसलिए उसकी तेज जबान को भी मोहिनी जी झेल जाती थीं। खैर, अलका तो शुरू से ही तेज स्वभाव की रही है, पर फिर भी मोहिनी जी ने सब कुछ संभाल लिया।
पैसे टके के मामले में कभी भी अपने बेटे पर निर्भर नहीं रहीं। पति की पेंशन का पूरा सहारा था। जब तक मोहिनी जी के हाथ पैर चलते थे तो अपनी बेटी सोनिया को खूब बुलाती थीं। अपने हाथों से उसकी पसंद की चीज़ें खुद बनाकर खिलाती थीं। बहू अगर चिड़चिड़ करती भी तो सीधा जवाब दे देती थीं, कौन से तुम्हारे पति के पैसे खर्च करवा रही हूँ, अभी तो मेरे पति की पेंशन आती है। अगर बेटी पर खर्च करती हूँ तो तुम लोगों पर भी खर्च करती हूँ। वो अकेली आकर खाती है क्या? तुम सब भी तो खा रहे हो, इसलिए हंगामा करने की ज़रूरत नहीं है। मोहिनी जी का जवाब सुनकर अलका चुप हो जाती। पर जब से मोहिनी जी बिस्तर पर आई हैं तब से अलका का व्यवहार और भी रूखा हो गया है। अब तो फिर भी मोहिनी जी लाठी के सहारे उठकर अपने नित्य कर्म तो कर लेती हैं। नहीं तो जो वो बिस्तर पर अपने कामों के लिए दूसरों पर मोहताज हो चुकी थीं, उस समय बेटी सोनिया ने ही उनकी सेवा की थी। तब तो अलका आस बास भी नहीं फटकती थी। उन दस दिनों में सोनिया ने इस घर में रहकर मोहिनी जी की खूब सेवा की थी। लेकिन जैसे ही मोहिनी जी धीरे धीरे लाठी के सहारे खड़ी होने लगीं और अपने नित्य कर्म अपने आप ही करने लगीं। उसके बाद से ही अलका ने अपना व्यवहार सोनिया के प्रति और रूखा कर लिया। आए दिन किसी न किसी बात पर सोनिया से बहस करने लगी थी। छोटी सी बात का बतंगड़ बना देती थी। अब तो मोहिनी जी को भी अलका की नज़रें बड़ी अजीब सी लगती थीं। पता नहीं क्यों वो सुबह और रात को सोते समय मोहिनी जी के पास ज़रूर आती थी और उनके गहनों पर सबसे पहले नज़र मारती थी। जबकि मोहिनी जी ने सिर्फ कानों के सोने के झुमके और पैरों में चांदी की पायल के अलावा कोई गहने नहीं पहन रखे थे। हाथों में लाख की चूड़ियां ही थी। उस दिन करवा चौथ था। सोनिया अपने मायके में ही मौजूद थी। सोनिया अम्मा की तबीयत का सुनकर जल्दबाजी में तो आई थी तो ढंग के कपड़े भी नहीं लाई थी। तो अम्मा के कहने पर उनकी अलमारी में से उनकी भारी सी साड़ी निकालकर उसने पहन ली। वो साड़ी मोहिनी जी के लिए अलका के मायके से आई थी। ये देखकर अलका गुस्से से आग बबूला हो गई और सोनिया पर चिल्लाने लगी, किसे पूछकर तुमने अम्मा जी की अलमारी खोली? सब जानती हूँ मैं कि इस घर में क्यों रुकी हुई हो। अरे अम्मा की सेवा तो बहाना है, सब कुछ हड़प कर ले जाना चाहती हो अपने साथ और पता नहीं क्या क्या निकाला होगा अलमारी से। उसकी बात सुनकर सोनिया की आंखों में आंसू आ गए। और वो बोली, भाभी अम्मा ने कहा था इसलिए पहन ली। सब जानती तुम्हारा तिरिया चरित्र। अम्मा को बातों में फुसलाकर सब कुछ अपने नाम कर लेना चाहती हो। बहुत हुआ, बस कर। क्या बोल रही है तुझे पता भी है? एक साड़ी क्या पहन ली, उसमें इतना हंगामा कर रही है। मेरी चीज़ों पर मेरी बेटी का भी हक है। क्यों अम्मा जी, रहती तो हमारे साथ हो, फिर बेटी का काहे का हक? इसे तो मैं एक फूटी कौड़ी भी न लेने दूँ। बस करो अलका। तुम्हें शर्म नहीं आती अम्मा से लड़ते हुए? अचानक मोहन ने अंदर आते हुए कहा। मोहन को देखकर अलका चुप तो हो गई, लेकिन घर का माहौल तो खराब हो ही चुका था। यह आए दिन का किस्सा होने लगा था। आखिर मोहिनी जी भी कब तक बर्दाश्त करती, खुद ही ऐसी स्थिति में थी कि ज़्यादा क्या ही बोलती। इसलिए उन्होंने सोनिया को खुद ही जाने को कह दिया। खैर सोनिया तो बेटी थी, उसे तो अपने ससुराल जाना ही था।
इसलिए वो वापस अपने ससुराल चली गई। अब वो मोहिनी जी से फ़ोन पर ही बात करती थी, उसमें भी अलका चिढ़ जाती थी। कई बार तो वो जानबूझकर बात ही नहीं करवाती थी। खुद से भी कुछ होता नहीं है और बेटी सोनिया को भी आने देती नहीं है। पता नहीं मन में क्या वहम पाल रखा है। अलका को ऐसा क्यों लगता है कि सोनिया कहीं संपत्ति में से हिस्सा ना मांग ले और अम्मा मरने से पहले दे भी न जाएं। बेटा मोहन भी ज़्यादा कुछ कहता नहीं था क्योंकि रोज़ घर की शांति भंग होने लगी थी, इसलिए अम्मा ने ही उसे चुप रहने के लिए कह दिया। खैर, मोहिनी जी अपने पलंग से जैसे तैसे उठी और लाठी का सहारा लेकर बाथरूम की तरफ जाने लगी, लेकिन पता नहीं क्यों आज पैर लड़खड़ा गए और वो ज़मीन पर गिर पड़ी। अचानक कमरे में गिरने की आवाज़ सुनकर बहू कमरे में आ गई और मोहिनी जी को गिरा हुआ देखकर बोली। अरे अम्मा जी, क्या हाथ पैर तुड़वाने का इरादा है? यदि हाथ पैर टूट गए तो मुझसे तो नहीं होगी आपकी सेवा। जैसे तैसे झल्लाती हुई अलका ने मोहिनी जी को सहारा देकर पलंग पर बैठाया। पलंग पर लेटते ही मोहिनी जी अलका से बोली, बहू मेरे शरीर में बिल्कुल जान नहीं रही, कब मेरे प्राण पखेरु उड़ जाएं। एक बार सोनिया को यहाँ बुला दे, मैं बस एक बार उसे देखना चाहती हूँ। उससे मिलना चाहती हूँ। ठीक है ठीक है, बुला दूंगी, कहकर मोहिनी जी को अलका वहीं छोड़कर अपने कमरे में आ गई। पता नहीं अपनी बेटी को क्या देने के लिए बुला रही हैं, मैं तो बिल्कुल फ़ोन नहीं करूँगी। मन ही मन सोचती हुई अलका ने सोनिया को फ़ोन करना ठीक नहीं समझा। रात को मोहन घर पर आया तो अम्मा के कमरे में गया, वहाँ अम्मा को सोता हुआ देखकर वापस बाहर आ गया। सुबह उठकर जब मोहिनी जी के कमरे में गई तो मोहिनी जी के प्राण पखेरु उड़ चुके थे, पर उसे इस बात का बिल्कुल मलाल नहीं था कि उसने मोहिनी जी के कहने के बावजूद भी सोनिया को बुलाया नहीं, बल्कि बिना वक्त गवाए वो फटाफट अम्मा के शरीर पर से गहने निकालने लगी। लेकिन तब तक मोहन भी उठकर आ गया। उसे अम्मा के शरीर पर से गहने उतारते देखकर मोहन बोला, क्या कर रही हो तुम? अम्मा के गहने क्यों उतार रही हो? तुम्हें पता है ना अम्मा को गहने पहनकर रखना बहुत पसंद है। अरे अब काहे की पसंद, अम्मा तो गईं। अचानक अलका के कहने पर मोहन फटाफट अम्मा के पास गया और उनके शरीर को छूकर देखा। अम्मा का शरीर ठंडा पड़ चुका था, शायद काफ़ी देर पहले ही उनकी मौत हो चुकी थी। तुम्हें शर्म नहीं आ रही है, अम्मा के गहने निकालने में लगी हुई हो? बता नहीं सकती थी कि अम्मा अब छोड़कर जा चुकी हैं। अरे अम्मा तो जा चुकी हैं, कहीं गहने भी ना चले जाएं, इसलिए निकाल रही हूँ। अभी लोग आ जाएंगे तो सबसे पहले गहने ही हटाएंगे। कौन लोग आकर हटाएंगे? मोहन ने प्रश्न किया तो अलका उसे घूरते हुए बोली, तुम्हारी बहन और कौन, एक वही है जिसकी नज़र है इन गहनों पर। इसके आगे मोहन ने कुछ नहीं कहा, बस कुछ देर तक अलका की लालच भरी नज़रों को देखता रहा। जबकि अलका अपने काम में लगी रही। थोड़ी देर बाद उसने सोनिया और बाकी रिश्तेदारों को फ़ोन कर अम्मा के संसार से जाने की खबर दी। जब क्रियाकर्म हो गया तो सोनिया वापस अपने पति के साथ जाने लगी। तब मोहन सोनिया से बोला, सोनिया तू तो इस घर की बेटी है, तुझे तो कम से कम पंद्रह दिन यहाँ रुकना ही चाहिए। नहीं भाई, जिस घर से अम्मा ने खुद ही जाने को कह दिया था वहाँ मेरा रुकना ठीक नहीं।
फिर तुम तो सब कुछ जानते ही हो, अपने स्वाभिमान की रक्षा तो मुझे खुद ही करनी है। अब तो अम्मा भी नहीं रही, अब तो मेरा मायका भी खत्म। कहते कहते सोनिया की आंखों में आंसू आ गए। मोहन ने देखा कि अलका अपने रिश्तेदारों से घिरी बैठी है, पर एक बार भी उसने सोनिया को सांत्वना नहीं दी। सच आज वाकई उसकी बहन का मायका खत्म हो रहा था। पर फिर भी मोहन ने भी सोनिया को रोका नहीं। सोनिया अपने पति के साथ बाहर आ गई। दोनों रवाना होने वाले थे कि इतने में मोहन फिर सोनिया के पास आया और एक छोटी सी पोटली उसे देकर बोला, ये अम्मा ने तेरे लिए दिए थे, ये ले जा, ये अम्मा का आशीर्वाद है, उन्होंने खुद अपने हाथों से मुझे दिए थे कि सोनिया को दे देना। और रही बात मकान में हिस्से की, तो नहीं भाई, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं जानती हूँ कि आपकी स्थिति भी इतनी अच्छी नहीं है, आप तो ये अपने पास ही रखो, पर सोनिया ये गहने तेरे हैं, इस पर सिर्फ और सिर्फ तेरा हक है। इससे पहले कि तेरी भाभी के साथ रहकर मेरी भी नीयत खराब हो जाए तो इन्हें ले जा। और रही बात मायके की, तो ज़रूरी नहीं कि तू यहाँ आए, मैं तेरे पास आ जाऊँगा, तेरे स्वाभिमान को ख़त्म नहीं होने दूंगा। मायके का आंगन ना सही, भाई का दामन तो है। अपने भाई मोहन की बात सुनकर सोनिया उसके गले लगकर फूट फूट कर रोई। कुछ देर बाद जब मन हल्का हुआ तब मोहन से विदा लेकर सोनिया वहां से रवाना हो गई। वो दिन था और आज का दिन है, सोनिया कभी अपने उस मायके के घर में नहीं गई। हाँ, मोहन हर रक्षाबंधन और भाई दूज पर खुद अपनी बहन के घर पर आ जाता है। हालांकि अलका ने इस पर भी काफ़ी हंगामा किया था। पर मोहन एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देता तो अलका धीरे धीरे अपने आप ही चुप हो गई। और रही बात गहनों की, तो अलका उन गहनों के लिए अपना सिर पीटती रह गई। जब मोहन ने उसे यह बताया कि अम्मा ने मकान बेटे के नाम तो गहने बेटी के नाम किए थे और गहने उसने खुद सोनिया को दे दिए। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।